आप सब आई होग कि आप सब ठीक होंगे तो चलिए आज कर व्लॉग शरू करती हूं मैं और आज मैं आपके सार शेयर करने जा रही हूं एक बहुत जादा विराल ब्रेड मिल्क पैनकेक रेसिपी है जो आज कल बहुत जादा वाइरल हो रही है तो मैंने इसे ट्राइ किया है तो मैंने एक नॉन स्टिक पैन ले लिया है और मैंने ले लिया है अम्मूल बटर तो मैंने दोनों साइड पे अच्छे से लगा के इसे ब्रेड को मैंने सेख लिया है इस तरह से नॉन स्टिक पैन भी ले सकते हैं आप सिंपल कोई भी पैन ले सकते हैं इसली बन जाएगा किस परिशानी नहीं उनने वाल है उसके बाद में दोनों तरब से हमें अलक हलका स Fenyane के बाद में हमें लेना है दूद और यहां पर मैंने दूद एड किया है बस एक मिस्टेक मुझसे हो गई है इसमें की मैंने सारा दूद साथ में डाल दिया है تم आपको दूट डालना है और completely absorb होने तक इसको medium flame पर रखना है आपको और यह बहुत जादा आसानी से absorb हो जाएगा और यहां पर आपको flame को high कर देना है और मैंने यहां पर डाला था शक्कर जैसे कि हम शक्कर आज कर रहे हैं आप लाश्ट में हनीवी डाल सकते हैं इसको सेखने के बाद पर मैंने पहले डाला था ताकि इसमें मिक्स हो जाए थोड़ा सा मुझे इसमें sweetness आए क्यूंकि दूद मेरा विदाव शुगर था उसमें कोई चीनी एड नहीं थी तो यह देखें जितना भी दूद मैंने इसमें डाला था वह सारा एड्जॉब हो गया है इस तरह से और इसको अच्छे से सेख लिया है मैंने और थोड़ा सा दूद और मैंने आप एड किया है इसमें और यह दे मैंने हस्बेंड के लिए और जैसे कि मैंने बताया आप इस पैंकेक को जब भी भी ट्राइ करें तो थोड़ा थोड़ा दूद डालें एक साथ नहीं डालें और और यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था और आप भी ट्राइक कर सकते हैं और जो बच्चे थोड़ा द सबाया था आदा उसी ने घाया था आदा मैंने दोनों ने हमने घाया था यह बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था और शुकर की जगा आप हनी भी डाल सकते हैं और यह देखें पैन कितना गंदा हो गया है और इसमें थोड़ी देर के लिए मैंने पानी भरके रग दि में रहते हैं उसके बाद मैं मैं निकालने लगी हूं मलाई जो कि मैं एकहटा करती हूं मलाई को और फिर बाद में जी बना लेती हूं भर और पुछ और दूद भी मेरे पास रखा हुआ था उसको भी मैं साथ में ही बॉइल कर दोगी और साथ में ही फिर हम नाश्टा करेंगे बैट कर तो यह देखें श्रक्र है जो कि मैंने कांच के एक जार में स्टोर करके रखी है और बहुत ही जादा अच्छी लगती है दूद के साथ और बहुत जादा टेस्ट आता है दूद में भी अच्छा टेस्ट आता है शुगर से जादा श्रक्तर अच्छी लगती है दूद में और उसके बाद में मैंने सारी डश्टिंग अगरा कर ली थी जाड़ों अगरा मेरा हो गया था उसके बाद में मैं मॉप लगाने जोड़ी दिर के लिए मैंने इसमें प्यास के साथ भूना है इस तरह से और सबी मसाले मैंने निकाल कर बाहर रखे हुए हैं उसके बाद में मैंने इसमें डाले हैं खड़े मसाले थोड़ा सा जीरा, बड़ी काली लाइची, लोंग, तेज पता और काली मिर्च और इनको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, ताकि ये मसालो का फ्लेवर अच्छे से चिकन में आ जाए, ये देखें, अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है, उसके बाद मैं कुछ देर के लिए इनको छोड़ दूँगी, ऐसे मिक्स करके, ये देखें, कुछ देर में इ और यह देखें और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लूगी और हल्दी थोड़ी मैंने एक्टर डाली है और कोरमे में थोड़ी कम हल्दी डाली जाती है बड़ मैं बनाने लगी थी चिकन इस्टू तो यह देखें कलर थोड़ा अच्छा ही होना चाहिए इसका हल्दी थोड़ी जाधा ड्मती है इसमें तो यह देखें मैं इस तरह से इसको मिक्स करते जा रही हूं और फिर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च और हरी मिर्च को कट करके मुटा मुटा कट करके मैंने इसमें डाल दिया था यह देखें तेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर हरी मिर्ची और लाल मिर्ची एकुल कॉन्टिटी में एड़ कर सकते हैं और मैंने यहाँ पर इसको मिर्ची को डालने के बाद में 5-10 मिनट पकाया है इसको और इसके बाद मैंने टमाटर को मोटा मोटा इस तरह से ग्राइंड किया है उसके बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मैंने इसको खोल के ही इस तरह से कुछ देल के लिए पकाया है पांच मिनट के लगा के इसको कवर करके पकाया था और अब मैं गानिशिंग करने लगी हूँ हरा धनिया से और बहुती ज़्यादा टेस्टी ये चिकन इस्टू बनकर रेडी हुआ था और कोल भी एक्सट्राइस में स्पाइसी नहीं थे ये देखें और काफी अच्छे से ये बनकर रेडी हो गया है अगर आप भी कभी चाहें जादा स्पाइसी नहीं बनाना चाहते हैं चिकन को और कम मसालों के साथ बनाना चाहते हैं एक्स्ट्रा कोई समान नहीं है आपके पास तो इस तरह से आप बना सकते हैं और येकीन मानिए बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है टेस्ट में कोई भी इसके कंप्रोमाइज नहीं किया गया है इसलिए आपको ये रेसिपे इंशार लग बहुत पसंदाने वारी है एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा मेरी बनाई हुई ये चिकन इस तू रेसिपी और बहुत ही ज्यादा ये तेस्टी बनकर तयार होती है ये देखें अब ही मैं सर्फ करने लगी हूँ और इसको डिश आउट करने के बाद में ये देखें इसका रूप और ये बहुत ही जादा टेस्टी बनाया है और टैंडर भी अच्छे से हो गया है उन्हीं मसालों के साथ और मैंने इसमें पानी भी एड नहीं किया था बिल्कुल भी मैं मैंने इसमें एड की थी और जिससे काफी अच्छी ग्रेवी आ गई है इसमें और जैसे कि इसमें मैंने धनिया पाउडर एड किया था क्या बार में इसमें धनिया और सौंफ क्रश करके या फिर कूट के अच्छे से जब डालती हूं मैं इसमें और काफी अच्छा इस चिक यह फिर भी बहुत जादा टेस्टी बना है और यह अच्छे से गल चुगा है अच्छे से टेंडर हो गया है यह देखें तो ट्राइ जरूर कीजिएगा इसके बाद में मुझे बनानी ती रोटिया तो अभी मैं आज के व्लोग को यहीं पर एंड करती हूं मिलूँगी आपसे नेक्ट व्लोग में तब तक मेरे चैनल को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दौाओं में याद रखें अला हापीज तक मेंटक चाहा उला है